नमस्कार दोस्तों मेरे चानल पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो कल से एक एड इतने ट्रेंड में है बहुत लोग उसके बारे में चर्चा कर रहे हैं बहुत लोगों का हीट का सामना करना पड़ रहा है और फाइनली आज उस आड को प्लाटफॉर्म से निकाल दिया गया है एक लेटर पबिश करके कंपनी के द्वारा तो वो आड कौन सा है तो उस आड में ऐसा क्या है कि लोग अपना गुस्सा उसके उपर उतार रहे हैं लोग बाइकॉट कर रहे हैं उस आड को तो उस आड के बार में थोड़ा सा बताती हूं मैं ओवर्यू उसका वीडियो मैंने लगाया है बीच में तो आप देख लीजिएगा पूरा आड का वीडियो है वो देख लीजिएगा आपको पता चाजाएगा तो उससे पहले थोड़ा सा उसके बार में बताती हूं मैं जो प्रेगनेंन जो की है। वहे हैं जी अना कीजिता है। बहु सब देखके चौक चाती है और वो अपने सासुमा से पूछती है कि यह आपके टेडिशिन में नहीं होता है पर भी आपने इतना सब कुछ किया है सासुमा बोलती है कि बीटी को खुश करना हर मा के जिम्मेदारी होती है जब यह आप प्लाटफॉर्म में आया बहुत लोगोंने अपना हीटरेट दिखाया कुछ लोग इसके तरफ थे कुछ लोग इसके अगेंस थे बहुत सारे सेलिबरिटीज ने भी अपना व्यू दिया है मेन है कंगना रनाव जी उन्होंने कहा है कि मैं साड की निंदा करती हूँ इसमें जो भी दिखाया गया है बढ़ा भी सही नहीं है क्योंकि इसमें ये दिखाया गया है एक लड़की जब अपने फैमिली को वारस देती है तब भी उसका सम्मान किया जाता है और उसके इमोशन को रिसपया जाता है बहुत लोगों ने ऐसा भी ट्वीट किया कि हिंदू लड़की मुसलिम के घर क्यों जाए मुसलिम लड़की इंदू के घर क्यों नहीं आती है हर एरड़ड़में ऐसे क्यों दिखाया जाता है क्या ये लव जिहाद को प्रोमोट करता है? कुछ लोगों ने कहा कि इसमें क्या गलत है? इसमें दोनों का बहुत ही ब्यूटिफुल रिलेशन दिखाया गया है. दोनों धर्मों का ब्यूटिफुल रिलेशन दिखाया गया है. इसमें कुछ भी गलत नहीं है, इसमें आप क्या बोलना चाहते हो, आपका विचार क्या है, आपको लगता है कि यह सही है या गलत है, बट अभी कंपनी ने उस आड को निकाल दिया है, और एक लेक्टर पब्लिश कर दिया है अपने ट्विटर हांडल में, इस आड के हो जैसे कि सब अपने अपना अंगल से आड को देखते हैं, बहुत सारे लोगों ने पॉजिटिवली वो आड को लिया था, बहुत कुछ लोगों ने नेगटिवली उस आड को लिया था, तो आप किस तरह से ले, तो अपना ओपीनियन कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बता करेंगे, प्यार पिरोते जाएंगे, एकसे दूजा सिर्या जोड लेंगे, एक बंधन बूंते जाएंगे. मा, ये रसं तो आपके घर पे होती भी नहीं है न, पर बिठ्या को खुछ रखने की रसं तो हर गर में होती है न, एक जो हुए हम, तो क्याना कर जाएंगे… एकत वो पाइटनेस्ग.